Hey guys welcome to the Android Guide channel and आज के इस वीडियो में मैं आपको Nothing Phone 2a के बारे में बताने वाला हूं। इस स्मार्टफोन को मैं कंपेयर करने वाला हूं Realme 12 Pro 5G के साथ और मैं आपको बताने वाला हूं कि इन दोनों स्मार्टफोन्स में क्या क्या डिफरेंसेस एंड सिमिलैरिटीज हैं, क्योंकि इन दोनों स्मार्टफोन में आपको जो वो टू थाउजेंड रुपीज़ का प्राइस डिफरेंस देखने को मिल रहा है, लेकिन इस प्राइस डिफरेंस में कौन सा फोन जो है वो बेटर रहने वाला है उसके बारे में मैं आपको आज इस वीडियो में इन डिटेल बताने वाला हूँ। सो गाइस, वीडियो को पूरे अंत तक देखें, बट उससे पहले अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तब आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं Nothing Phone 2a से। तो इस स्मार्टफोन में आपको एक 6.7 इंच का full HD plus flexible AMOLED display मिलता है एंड Realme में आपको 6.7 इंच का full HD plus curved AMOLED display. यहाँ पे नथिंग में आपको 1300 निट्स का पीक ब्राइटनेस मिलता है एंड Realme में आपको 915 निट्स का। दोनों ही में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग एंड यहाँ पे नथिंग में आपको मीडियाटेक का डिमेंसिटी 7200 प्रो मिलता है एंड जो Realme है उसमें आपको स्नैपड्रैगन 6 जेन 1 का। नथिंग में आपको 50 मेगापिक्सल का मेन एंड 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा प्रो कैमरा मिलता है and and Realme 12 Pro 5G में आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 32 मेगापिक्सल का टेलीफोटो एंड 8 मेगापिक्सल का वाइड कैमरा। यहाँ पे नथिंग में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है एंड Realme में 16 मेगापिक्सल का एंड नथिंग में आपको 45 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलता है एंड Realme में 67 वाट का। नथिंग में आपको ब्लूटूथ 5.3 मिलता है एंड Realme में ब्लूटूथ 5.2 एंड दोनों ही में वाईफाई 6 का सपोर्ट मिलता है, एनएफसी दोनों ही में मिलते हैं एंड 5G network का सपोर्ट मिलता है and in display fingerprint scanner दोनों ही में मिलते हैं। नथिंग में आपको नथिंग OS 12.5 मिलता है एंड Realme में आपको Realme UI 5.0 and दोनों ही स्मार्टफोन्स में आपको Android 14 out of the box मिलेगा। नथिंग में आपको एडवांस कूलिंग सिस्टम मिलता है एंड Realme 12 Pro 5G में आपको 3D VC cooling system मिलते हैं। यहाँ पे नथिंग में IP54 का वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंट मिलता है एंड Realme में IP65 का एंड यहाँ पे नथिंग में twelve G B RAM and two fifty six G B ROM का मैक्सिमम सपोर्ट मिलेगा एंड Realme में eight G B RAM and two fifty six G B ROM का सपोर्ट। दोनों ही स्मार्टफोन में एट जी बी वर्चुअल रैम का ऑप्शन दिया गया है, दोनों ही में टू कलर ऑप्शन दिए गए हैं एंड जो स्टार्टिंग प्राइस है वो नथिंग का प्राइस है twenty three thousand triple nine and Realme 12 Pro 5G का प्राइस है twenty five thousand triple nine. So guys, इन दोनों स्मार्टफोन्स को कंपेयर करने के बाद यहाँ पे डिस्प्ले में ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है। डिस्प्ले जो है वो नथिंग में आपको 1300 निट्स का ब्राइटनेस मिलता है, पीक ब्राइटनेस, और जो Realme 12 Pro 5G है इसमें आपको 950 निट्स का पीक ब्राइटनेस मिलता है। दूसरा डिफरेंस इसके चिपसेट में है। नथिंग में आपको मीडियाटेक का डिमेंसिटी 7200 प्रो मिलता है और जो Realme है उसमें आपको स्नैपड्रैगन 6 जेन 1 का जो आपको सपोर्ट मिलता है। नथिंग में आपको सेल्फी में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है, Realme में आपको 16 मेगापिक्सल का एंड नथिंग में आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा प्लस 50 मेगापिक्सल का वाइड मिलता है और Realme है उसमें आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा एंड 32 मेगापिक्सल का टेलीफोटो एंड 8 मेगापिक्सल का वाइड कैमरा मिलता है। तो ये सब डिफरेंसेस आपको दिए गए हैं। चार्जर में भी डिफरेंस मिलता है। नथिंग में आपको 45 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलता है और जो Realme है उसमें आपको एक 67 वाट का फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन दिया गया है। एंड नथिंग जो है उसमें आपको IP54 का वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंट मिलता है, लेकिन जो Realme है उसमें आपको IP65 का वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंट, जो मैक्सिमम जो सपोर्ट मिलेगा वो आपको twelve G B RAM and two fifty six G B, लेकिन जो Realme है उसमें आपको eight G B RAM and two fifty six G B का मैक्सिमम वेरिएंट दिया गया है। सो गाइस यही कुछ जो वो डिफरेंसेस हैं और मेरा मानना यह है कि इन दोनों में से कोई एक स्मार्टफोन अगर आप परचेस करने का प्लान कर रहे हैं तो यहाँ पे जो है वो मुझे अगर परचेस करना होता तो मैं जो है वो Realme के जगह पे Nothing Phone 2a के साथ जाता, क्योंकि इस स्मार्टफोन में मुझे जो पीछे के साथ जो ट्रांसपेरेंट वाला डिजाइन दिया गया है वो काफ़ी बेहतरीन लगा मुझे। उसमें जो लाइट्स दिए गए उसको आप जो 15 तरह से कस्टमाइज कर सकते हैं, वो तो इसके प्रो फीचर हैं ही, क्योंकि ये फ़ोन वैसा ही फ़ोन बनाता है ये कंपनी। लेकिन इस फ़ोन में आपको एक अच्छा चिपसेट मिलता है, अच्छा कैमरा मिलता है, अच्छा सेल्फी कैमरा मिलता है। सो ओवरऑल अगर देखा जाए डिस्प्ले के साथ साथ, क्योंकि डिस्प्ले का ब्राइटनेस में थर्टीन हंड्रेड निट्स का मिलता है, तो ओवरऑल अगर प्राइस टू परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो यहाँ पे Nothing Phone 2a better performance दे रहा है in compare to Realme 12 Pro 5G। So guys अगर आपको मेरे ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो नीचे कमेंट करें, मैं आंसर जरूर दूंगा।